अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? Welcome back to my YouTube channel. तो आज का व्लॉग मेरे लिए कुछ इस तरीके का है कि मैं <clears throat> आप लोगों से कुछ बातें ना शेयर करना चाहती थी। कुछ काफ़ी ज़्यादा ऐसी बातें जो कि मुझे काफ़ी मतलब थोड़ा डिसहार्ट की करी थी। बहुत से कुछ कमेंट्स ऐसे आते हैं जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा दिल दुख जाता है। और मैं उस टाइप की हूँ कि अगर कोई थोड़े से भी बैड कमेंट्स आ जाता है ना, तो मैं ना वो पूरा दिन सोचती रहती हूँ, सोचती रहती हूँ कि यार ऐसा क्यों है। और इनफैक्ट ऐसा कुछ होता है कि मैं अगर काम भी कर रही होती हूँ ना, तो वो कमेंट्स अपने दिमाग में ला के मतलब उसको ना मतलब ऐसे मतलब बता रही होती हूँ कि नहीं ऐसा नहीं ऐसा है, ऐसा नहीं ऐसा है। तो कुछ मैं आप लोगों से लाजमी, मैंने आज ऊपर आते के साथ ही इस वक्त बज रहा है साढ़े बारह बज रहे हैं इस वक्त, और मैं मैं एक जॉइंट फैमिली में रहती हूँ। तो अगर आप में से कुछ लोग, कुछ वुमेंस जो जॉइंट फैमिली में रहती हैं ना, उनको इस बात का बिल्कुल मतलब पता होगा कि जॉइंट फैमिली में कितनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं, कितनी ज़्यादा चीज़ें होती हैं कि अगर हम एक खाना बनाते हैं तो किसी को वही खाना बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, किसी को वही खाना जो है नमक ज़्यादा लगता है, किसी को उसी खाने में मिर्चें कम लग रही लग रही होती हैं, और कोई कहता है कि यार ये तो बहुत ही आउट क्लास बना है। तो सबके अपने अपने ओपिनियंस होते हैं जिसको हम लोग दिल पे नहीं लेते, हम कहते हैं ठीक है, इट्स ओके। सेकंड ये कि जॉइंट फैमिली में जो है एक तो मतलब एक साथ जब हम रहते हैं तो मतलब जैसे हम अगर एक अकेले रहते हैं ना, तो हमारा हाथ जिस चीज़ पे पड़ता है वो हमें पता ही हमने इधर ही रखी है, हमने यही साफ़ करना, हमने साफ़ कर दिया तो परफेक्शन है। तो समझे हम लोग चार पांच हम लेडीज़ हैं, हम साथ होते हैं, तो हम लोग अगर एक ने दूध बॉयल हुआ है ना, एक से निकल गया, एक साफ़ करके हटाया, एक से निकल गया, तीसरा बोल रही है किसने निकाला, तो जब दस हाथ होते हैं ना तो दस गंदगियाँ भी होती हैं, ठीक है। और मैं इस बहुत सारे ऐसे कमेंट्स आ रहे थे, मतलब पहले तो मैं ये बात क्लियर करूँ कि जब मेरा है ऊपर नीचे का पोर्शन, मतलब मेरा पोर्शन जो है ऊपर वाले फ्लोर पर है और अस्सी गज़ का हमारा पोर्शन है जिसमें मैं, सबा मतलब मेरी जिठानी, नीचे अजन, ये लोग हम सब रहते हैं माशाल्लाह से। तो जो आगे हम अस्सी गज़ का जो आगे का है उसमें जो है मतलब जो ऊपर का पोर्शन है अस्सी गज़ का, उसमें मेरा रूम बना हुआ है एक, जो कि ये रूम है, ठीक है। और बराबर में जो है मेरी जिठानी का रूम बना हुआ है, मतलब मैं और मेरी जिठानी एक साथ एक फ्लोर पे रहते हैं। बाकी जो बैक साइड एक और घर लेकर मतलब बिल्कुल ही ज्वाइंट हुआ हुआ है, वो अस्सी गज़ का जो उस पूरे पोर्शन में भाभी रहती हैं, मतलब ईरम भाभी। और जो इस तरफ एक और अस्सी गज़ का घर लिया हुआ है उसमें मेरी देवरानी रहती है। मतलब लोग सब अलग अलग पोर्शन में अस्सी अस्सी में रहते हैं। जो एक अस्सी गज़ का है उसमें मैं और मेरी जिठानी साथ रहते हैं। तो सबके इतने ज़्यादा क्वेश्चंस होते हैं कि जो है रूम को क्लीन कर लिया करें, व्लॉग बनाने में लगी हैं कि ये कर लिया करें, वो कर लिया करें। एक तो अगर घर के इतने ही काम है तो बना ही क्यों रही हैं? तो मतलब ना, वैसे तो मैं इतना ज़्यादा माइंड पे नहीं लेती किसी की चीज़ों को, बट कुछ दिन से जो है ना बस मेरे दिल पे लग रही हैं। तो मैं आप लोगों से एक बात बताऊं, मेरा जो रूम है एक नॉर्मल साइज़ का रूम है, जिसमें मैं, मेरे हस्बैंड, मेरे तीनों बच्चे और उनकी ढेर सारी अशियाँ होती हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं ऊपर आते के साथ ही रूम मेरा एज it is पड़ा है, मैंने इसमें उन्नीस बीस भी नहीं किया। मैंने कहा मैं आप लोगों को दिखाऊं कि जब हम लोग नीचे होते हैं ना, अगर हम लोग हम रूम साफ़ करके नीचे जा रहे हैं, <coughs> नीचे के सारे कामों को निपटा के जब हम दोबारा से ऊपर आते हैं तो रूम का क्या हशर होता है। तो आप लोग देखें कि क्या क्या होता है। और ये एक नॉर्मल साइज़ का रूम, मुझे नहीं पता कि कितने गज़ का होता है, क्या फिट होता है, I don't know. तो मैंने सोचा आज मैं आप लोगों को हर चीज़ दिखाऊं और बताऊं कि मतलब किस तरीके से मैंने छोटे से रूम को मेंटेन करा हुआ है, जिसमें आप लोगों को लगता है कि मैंने इतना फैलावा मचाया हुआ है कि रूम को मैंने क्लीन नहीं किया हुआ। सो लेट्स वॉच कि मैं ऊपर आई हूँ, मेरा रूम एज it is है, मैं आप लोगों को दिखाती जाती हूँ कि क्या क्या मचा हुआ है, जिसमें एक, अब मैं आगे चल के बताती हूँ, आप लोग देखते चलें जी। तो ये मेरे रूम का गेट है, ये मैंने ओपन किया। उसके बाद अभी जब मैं अंदर आई हूँ तो ये बच्चों ने फिर से मतलब फैलावा मचा के रखा है। आपको देखने में लग रहा होगा ये स्पेस काफ़ी ज़्यादा है। तो अगर मैं टाइल्स की बनिस्बत बताऊं तो मेरे ख्याल से ये एक टाइल जो है दो फीट का है। तो इधर जो है एक दो तीन चार पाँच छः, मतलब छः टाइल्स हैं, मतलब दो दो फीट के। तो इस हिसाब से आप लोग अंदाज़ा लगाएं कि रूम कितना बड़ा होगा। यहाँ पे जब मैं एंटर हुई तो यहाँ पे बच्चों ने खिलौने जो कि इसमें पैक होके रखे गए थे, ये फुल टू फुल इन्होंने यहाँ पे कबाड़ा मचा के रखा हुआ है। आधे टॉयज़ जो हैं इन्होंने इस शॉपर में भरकर ये मेरे दरवाजे के बैक साइड लटकाए हुए हैं, क्योंकि मेरे आने से पहले की कहानी इन लोगों ने क्या कुछ करा हुआ है, ठीक है। और ये मैंने रिसेंटली अपनी दीवार पे कलर करवाया था, तो ये मेरी एजल ने, ये देखिए, ये मेरी एजल ने नाखूनों से खुरच खुरच के हटा दिया, जिसकी वजह से थोड़ा सा मैसी सा लगता है, ठीक है। ये मेरा मिरर है, मैंने ड्रेसिंग टेबल भी अपनी इसी वजह से हटाई थी क्योंकि जो है मेरे रूम में स्पेस कम था, ठीक है। और उसके बाद ये मेरा आ जाता है बेड। बेड जो है यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि ये साइडों की जो मतलब साइड की क्या कहते हैं इसको, क्या बोलेंगे, ड्रेसिंग साइड की टेबल्स जो हैं वो रखी हुई। उसके बाद स्पेस इतना बच रहा है कि ये एक छोटी सी चेयर आ रही है जो कि बॉल के बराबर की चेयर है, और इधर छोटी सी स्पेस बच रहा है, ठीक है। इधर साइड टेबलों पे ये सब बच्चों ने करा है। जाहिर सी बात है बच्चे हैं तो हम क्यों रोकें इनको। ये इनके मैंने ड्राई फ्रूट्स रखे हुए हैं ताकि इनको कोई प्रॉब्लम ना हो, मतलब कभी भी उठते बैठते वो यहाँ पे सामने चीज़ों खा लें। मैं अंदर कबर्ड्स में रख ही नहीं सकती क्योंकि मेरे पास स्पेस नहीं है। यहाँ पर है मेरी मेकअप अलमारी, यहाँ पर है मेरी मेकअप अलमारी।
ये देखिए, जो कि बिल्कुल सही से रखी हुई है। इससे ज़्यादा तो मैं मेंटेन कर भी नहीं सकती, ना कि ना ही आप कर सकते, ये देखें। ठीक है, ये मेरी मेकअप अलमारी है जिसको मैंने तरीके से लगाया हुआ है। और अगर जब आप लोग बैक साइड की बात करते हैं ना कि ये जो आप खिलौं, ये इतना अलमारी के ऊपर कबाड़ा मचा के रखा हुआ है, ये करके रखा हुआ है, वो करके रखा हुआ है, आप इससे अंदाज़ा लगा लें, ये जो मेरा डिवाइडर था, ये इसको डिवाइडर के कहते हैं ना, डिवाइडर को मैंने अलमारी बनाया हुआ है जस्ट because of this कि मेरे रूम में स्पेस नहीं है। सही है। ये रात को जब मैं ऊपर ट्रे लेकर आती हूँ, ये दूध की फीडर्स बच्चों की तीनों की, पानी की बॉटल, पीडियाश्योर, सारी चीज़ें साइड टेबल पे ही रखनी होती हैं। और ये मेरी साइड की दराज जिसमें वाइप्स, रिमोट वगैरह सारी चीज़ें रखती हूँ, ठीक है। यहाँ पे ये मेरा छोटा सा पॉट है जिसमें बच्चों की पेंसिल्स वगैरह रखती हूँ। ये आबे ज़मज़म का पानी रखा हुआ है और ये एक प्याली रखी हुई है क्योंकि इसमें कुछ चीज़ें छोटी मोटी मैंने डाली हुई हैं। और दूसरी तरफ मैं आप लोगों को अलमारी भी दिखाती चलूँ। आप ये देख सकते हैं मेरे सारे कपड़े डिवाइडर के अंदर बिल्कुल तरीके से रखे हुए हैं। ये मेरे सारे टाइज, ट्राउज़र्स वगैरह सारी चीज़ें हैं। और यहाँ पर जो है सबूर की शर्ट्स रखी हुई हैं और यहाँ पर जो है सबूर के कुर्ता शलवार रखे हुए हैं। यहाँ पर जो है सबूर की पैंट हैं, यहाँ पर सारे शॉर्ट्स रखे हुए हैं दोनों बच्चों की, ये सफ़ान की पैंट हैं। आप मुझे बताइए कि ये मेंटेन नहीं रखे हुए? और नीचे जो है ये मैंने सारी चीज़ें आप ये देख सकते हैं, ये मैंने सारी चीज़ें ये शॉपर में ऐसे इसलिए कर कर के रखी हैं क्योंकि ये छोटा सा उसके बाद मेरे पास एक शेल्फ बचता है जिसमें मैं सारी चीज़ें जो एक्स्ट्रा वाली चीज़ें बच्चों की आर्ट की चीज़ें जो होती हैं वो रखती हूँ, जैसे ये डिब्बियाँ, क्ले हुई और बच्चों की रबड़ पेंसिल वगैरह और ये मेरी हेयर ड्रायर, ये सब सारी चीज़ें रखती हूँ, ठीक है। और उसके बाद जो है मैं अपना एक सेकेंड, ये मैंने ये अपनी सेकंड वार्डरोब खोली, मतलब अपने डिवाइडर। यहाँ पर जो है मेरे बच्चों के सारे नए कपड़े रखे हुए हैं। ये सबूर के नए कपड़े हैं, ये सफ़ान के सारे नए कपड़े हैं, मतलब आने जाने के कपड़े हैं, और ये सारी नई पैंटें शर्टें हैं, ठीक है। यहाँ पर मेरे रेगुलर यूज़ के सफ़ान के कपड़े हैं, ये सारे शर्ट्स, ये टी शर्ट्स और यहाँ पे कुर्ता शलवार सारे। सो, ये थर्ड पार्ट पर जब हम आते हैं, ये बच्चों की जैकेट्स रखी हुई हैं क्योंकि ये सर्दी का सीज़न है तो जैकेट्स नहीं लेकर आई थी इसलिए मुझे कमरे में ही रखनी थी। ये दो सबूर के सूट हैं, ये दो सफ़ान के हैं, दो मदरसे के सूट हैं और जिन लोगों के पी ड्रेस है और एक मेरा स्वेटर है। और यहाँ पे जो है बच्चों के नाइट के सूट्स रखे हुए हैं, मतलब ट्राउज़र्स, शर्ट जो एक्स्ट्रा जो थोड़ी छोटी हो रही होती हैं वो मैं अलग कर देती हूँ ताकि बच्चे नाइट में वेयर कर लें। उसके बाद जो है मेरा बचता है ये एक छोटा कबर्ड जिसका दरवाज़ा जो है बच्चों से टूट गया था। जब मैं अम्मी के घर पे रुकने गई थी तो मेरा घर बन रहा था नीचे का और सब मेरी सास वगैरह सब मेरी जिठानी वगैरह सब मेरे ही रूम में रह रहे थे। तो उनमें से किस बच्चे से ये दरवाज़ा टूटा था मुझे नहीं पता, ना ही हम पूछ सकते क्योंकि हम जॉइंट फैमिली में रहते हैं और इसमें अगर थोड़े बहुत नुकसान हो जाते हैं तो इट्स ऑल राइट, ठीक है। ये मेरा और फरहान का कंबल है जो कि मैं यहाँ पे रखती हूँ। ये सफ़ान का छोटा सा ब्लैंकेट है।
जो कि मुझे यहीं रखना है। और ये मेरा आधे से ज़्यादा डिवाइडर इन सब चीज़ों से कवर्ड हो गया, ठीक है। उसके बाद ये बचता है मेरा लास्ट में ये वाला वार्डरोब, ये वाला, ठीक है। अब मैं आपको इसमें दिखाती हूँ मेरी कितनी ज़रूरत की चीज़ें यहाँ पे रखी हैं। ये देखिए, ये इतना ज़्यादा बड़ा बैग है कि मुझे नीचे खड़े करके नहीं रख सकती, और जो है इसको अगर मैंने आड़ा टेढ़ा करके रखा तो ये कहीं ना कहीं से डैमेज हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद ये आते हैं बच्चों के बलून्स, जो कि बच्चों बच्चे फुलाते रहते हैं। ये मेरा व्लॉग का कैमरा है, ये इनका आईपैड रखा हुआ है बच्चों का, मतलब फ़रहान का। और ये मैंने डेट्स रखी हुई हैं, खजूरें रखी हुई हैं, ये बच्चों की बच्चों की चीज़ें रखी हुई हैं ज़्यादातर इसके अंदर। ये बच्चों का थ्री डी पेन है और ये बच्चों की क्ले है और ये घड़ी का डब्बा, मतलब मुझे डब्बे वगैरह फेंकने का शौक़ नहीं है, तो जो मुझे डब्बे अच्छे लगते हैं ना वो मैं रख देती हूँ। जैसे ये मुल्तानी जो सोन हलवा वगैरह आते हैं इनके डब्बे वगैरह, तो आप इस बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं वही कि ये जो मेरी आई शेडो पैलेट है ना, मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। ये देखिए, ये तक मैंने इसके अंदर रखी हुई है क्योंकि वहाँ पे मेरी मेकअप अलमारी में जो है ये बड़ी थी तो आ नहीं रही थी। सेकंड पर मैं आती हूँ तो ये देखें, ये मैंने सारे जो है स्टोरेज बॉक्सेस बनाए हुए हैं, इसमें सारे चार्जर्स हैं, इसमें जो हैं एक्स्ट्रा वाली चीज़ें हैं जैसे वैसलीन हुई या पाउडर हुआ या मतलब जो मैं ज़ाया भी नहीं करना चाहती और मेरे यूज़ की भी नहीं है, बट मैं इनको फेंकना नहीं चाहती क्योंकि कभी ना कभी यूज़ में आ सकती हैं। ये थर्ड पर भी मेरी चीज़ें रखी हुई हैं, यहाँ पे बच्चों के खाने की चीज़ें हैं। ये फिर से बच्चों के खिलौने आ गए, ये भी बच्चों के स्नैक है, ये खिलौना है, ये सब गोल की भूसी है। और लास्ट में उसके बाद मैं आती हूँ यहाँ पे मेरी जायनमाज़ें रखी हुई हैं, रोज़ निकालती हूँ तो इस वजह से थोड़ी बहुत इधर उधर हो जाती हैं। और ये जो मेरा पूरा बॉक्स है, ये बॉक्स मेरी समझ लो मैं एक डॉक्टर भी हूँ बच्चों के लिए, ज़ाहिर सी बात है माँ है तो डॉक्टर भी हैं। तो यहाँ पे ये सारी चीज़ें हैं, यहाँ पे कि बच्चों को नाक में ड्रॉप्स डालने हैं, विक्स है एक्स्ट्रा मंगवाई हुई, ये कौन सा पाउडर है ज़ख़म पे लगाने का, ये पाउडर है, एक्स वाई जेड, ये सारी चीज़ें इसमें रखी हुई हैं, कॉटन है। सेकंड पे देखा जाए तो यहाँ पे मेरे ये कैप्सूल्स रखे हुए हैं और ये मतलब कैप्स और ये सारी पैनाडोल, पोस्टान, ये ठंडक की ट्यूब, राइजक के साशे, ओवरऑल ये चीज़ें रखी हुई हैं। थर्ड पर जो हैं ये सारी मेरी ट्यूब्स और बच्चों की नेबुलाइज की चीज़ें रखी हुई हैं। एंड फोर्थ पर ये सिट्रो सोडा, क्योंकि ये पीते हैं क्रैन मैक्स के साशे, इकोटेक जो बच्चों को मोशन में दिया जाता है, मतलब ये सारी चीज़ें, और ये थर्मामीटर वगैरह ये सब कुछ रखा हुआ। और ये हींग सुहागा मैंने बना के रखा था क्योंकि बच्चों के पेट वेट में दर्द होता है तो उनको दे दिया जाता है, ठीक है। उसके बाद नीचे आते हैं हम, इस हिस्से में। ये मेरी परसों की वार्डरोब है तो इसको मैंने यहाँ से ये मतलब ये वाला जो बैग था ना, ये इधर रखा हुआ था। तो यहाँ से हटाकर मैंने ये चुईया आ रही है मेरे कमरे में, इस वजह से मैंने ये रखा हुआ है। तो लेकिन वो आके मर नहीं रही है बेचारी तो उसने मेरा यहाँ से पर्स पूरा कुतर दिया, आप ये देख सकते हैं। तो इस वजह से ये पर्स मैंने ऊपर रखा है, वरना ये जायनमाज़ें बिल्कुल तरीके से रखी हुई थी ऊपर। यहाँ पे मैं आपको अब पूरा दिखाऊँ तो ये देखिए, इससे ज़्यादा मैं समेट भी नहीं सकती। मतलब मैं इतना ज़्यादा थोड़ा सा इस दफ़ा वो हो गई हूँ कि मुझे स्पेशल व्लॉग बनाना पड़ रहा है इस चीज़ के लिए, क्योंकि मैं वहाँ हुई हूँ और मैं आप दिखाऊँ। यहाँ पर जब मैंने ये तीनों वो आपको डिवाइडर अपना दिखा दिया ना मतलब समझ लो इसमें पूरे में बच्चों की चीज़ें इधर इम्पॉर्टेंट चीज़ें हैं तो यहाँ पे बचती है ये स्पेस। ये स्पेस आपको बड़ा लग रहा होगा, बट अगर मैं ये सोफ़ा अगर आप मैं बालिश से नापूँ ना, ये देखें, एक, ये दो, ये तीन ये तीन बालिश का है, सही है, तीन बालिश और ये तीन बालिश और लगाऊँ, मतलब मैं ऐसे लगाती हूँ बच्चों के, मतलब इस बेड पर मैं, फरहान और एजल सोते हैं, वरना तो हम सब पहले इसी बेड पे सोते थे। उसके बाद जो है ज़ाहिर है बच्चों की वजह से नहीं लेटा जाता, हम पांच एक साथ बेड पे सोते थे, हमसे नहीं सोया जाता था। तो फिर मैंने ये ऑर्डर करे दराज से, इसको मैं यहाँ सेट करती हूँ, मतलब ये बड़ा वाला पहले लगाती हूँ, फिर दो छोटे उसके आगे रखती हूँ, तो समझ लो ये छः फुट का बन जाता है, तीन फुट का ये, तीन फुट का वो, तो ये छः फुट की लंबाई में आ जाता है। तो इधर मेरे सबूर और सफ़ान सोते हैं। और सही बताऊँ तो अगर जब ये लोग सोते हैं ना तो हमें गुजरने के ये इतनी सी एक से डेढ़ बालिश की जगह बचती है जहाँ से हम लोग गुजर पाते हैं। तो ये बच्चों का कंबल है जो कि मुझे यहीं रखना पड़ता है क्योंकि मेरे पास जगह नहीं है रखने की, ठीक है। इंशाअल्लाह ताला मेरा भी कमरा बड़ा हो जाएगा, बस इन लोगों को टाइम नहीं मिल रहा है जिसकी वजह से मेरा और सबा का कमरा बड़ा हो जाए। इस वजह से हमें थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है, बट हमें एडजस्ट करना है, इसमें कोई इतना बड़ा नहीं है बात। बट आप लोग जो हेट कमेंट्स आते हैं ना तो मैं काफ़ी डिसअपॉइंट हो जाती हूँ बहुत ज़्यादा। ये कंबल है बच्चों का, और ये देखें आप, इस पर भी ये टॉयज़ इन लोगों ने फैला के रखे हैं, ठीक है। और ये कवर धुल कर आएँ, और क्योंकि ये मुझे इस पर चढ़ाने हैं ताकि ये गंदे ना हों। और इधर आ जाती है मेरी एज़ल की अलमारी, ठीक है। यहाँ पर ये सबूर की जैकेट टंगी हुई थी, इसको मैंने अभी साफ़ करा है। ये थोड़ी सी गंदी हो रही थी, इस पर मैंने गीले कपड़े से साफ़ करा क्योंकि I think ये पैराशूट सा कपड़ा एक ऐसा है, तो मैंने साफ़ करके इधर सुखाने के लिए लटकाई थी। तो ये आ गई मेरी एज़ल की अलमारी, ये देखें। ये ऊपर के पोर्शन में मेरी सारे जितने भी एज़ल के हैं कपड़े वो आने जाने के कपड़े हैं, और इधर जो जितने भी कपड़े रखे हुए हैं वो सब जो हैं एज़ल के नॉर्मल रूटीन के कपड़े हैं। ये एज़ल की जीन्स हैं, इधर एजल की जीन्स है, इधर भी जीन्स हैं, इधर एजल के टाइज रखे हुए सारे और इधर बनियाने वगैरह रखी हुई हैं। और ये जो है इसकी एसेसरीज़ का बॉक्स है, ये मैंने ऊपर ही रख दिया है। वैसे एजल की एसेसरीज़ का जो बॉक्स है वो, क्योंकि मेरे दो बेटों के बाद बेटी हुई थी तो मुझे मतलब बहुत ज़्यादा मुझे शौक़ था कि मैं उसके लिए हर चीज़ खरीदूँ। तो आप ये देख सकते हैं मैंने कितनी क्वांटिटी में उसकी चीज़ें रखी हुई हैं, क्योंकि मुझे लगता है बेटों से ज़्यादा बेटियां बहुत प्यारी होती हैं। ये सारी चीज़ें उसके डब्बों में कर कर के मैंने संभाल के रखी हुई हैं। आप ये देख सकते हैं इसके अंदर भी, मतलब मैं निकालना नहीं चाह रही, बस आप लोग यूँ ही ऑब्ज़र्व कर लें कि किस तरह से ये सारी चीज़ें रखी हुई हैं। ठीक है, इसको मैं बंद कर दूँ। और उसके बाद आता है ये वाली दराज। तो यहाँ पे मैं थोड़ी बहुत बच्चों के सेरेलेक वगैरह रखती हूँ। ये मेरी सीज़र, ये ये एक बॉक्स रखती हूँ और एक ये नीचे बॉक्स रखा हुआ है, इसके अंदर बच्चों की ही चीज़ें ही सारी रखी हैं। और ये एक बॉक्स है जिसके अंदर जो है ये सारी बच्चों की वॉचेज़ रखी हुई हैं, क्योंकि मेरे सफ़ान को और एज़ल को घड़ियों का बहुत ज़्यादा शौक़ है, तो ये रखी हुई हैं। तो ये उसके बाद ये सब रखने के बाद ये फुल हो जाता है। उसके बाद आता है मेरा ये पोर्शन और उसके बाद आ जाता है मेरे ये एज़ल के जो है शूज़ का बॉक्स है, कबर्ड। ये देखें, ये मेरे एज़ल के सारे शूज़ रखे हुए हैं आने जाने वाले, ये सब रखे हुए। इसमें भी बच्चों ने ये खिलौना घुसा दिया है। और यहाँ पे इसकी एज़ल की सारी लेगिंग है, यहाँ पे एज़ल के सारे सॉक्स रखे हुए हैं और यहाँ पे सारे टो, टोपे वगैरह, क्योंकि सर्दियाँ हैं तो टोपे वगैरह रखे हुए हैं। और इस बॉक्स के अंदर जो हैं एज़ल की बनियानें वगैरह रखी हुई हैं, मैंने जो नई हैं तो मैंने अलग ही रखी हुई हैं। ठीक है, उसके बाद जो ये मेरा पोर्शन है, मैं आप लोग को डायरेक्ट दिखा रही हूँ, मैंने कुछ भी समेटा नहीं है कि मैंने व्लॉग बनाना है तो मैं लाजमी समेट के दिखाऊँ। ये मेरी ज्वेलरी का बॉक्स है, ठीक है, यहाँ पे मेरी सारी ज्वेलरी रखी हुई है। हर डब्बे पे मेरे ज्वेलरी के नाम लिखा हुआ है कि ये ये ज्वेलरी है, ये न्यू फैंसी ज्वेलरी है, ये बिग इयरिंग्स फैंसी वाले हैं, मतलब हर डब्बों पर मैंने नाम लिखा हुआ है। ये मेरे कैचर्स रखे हैं सारे, इससे एक प्यारे से प्यारे, मैं आपको दिखाऊं। ओए ये देखिए और ये देखिए, और सारे मैंने शॉपर्स में करके रखे हुए हैं, कहीं ख़राब ना हो जाए इस डर से। ये देखिए और ये देखिए कितना प्यारा सा है। और मेरा एक कैचर नहीं दिख रहा मुझे, तितली वाला कहाँ गया, कहाँ गया? खैर मैं बाद में देखती हूँ, पहले आप लोगों को दिखाऊँ।
ये देखें, यहाँ पे ये मेरी सारी छोटी मोटी ज्वेलरी है। यहाँ पे मेरे सारे, मैं आप लोग को दिखाई दूँ, ये मेरे ये कड़े हैं और ये कड़ों का बॉक्स है। मतलब शादी से लेकर अब तक जितनी भी ज्वेलरी जमा है वो सारी मेरी इसी के अंदर ही है। ये देखिए, इससे ज़्यादा तरीके से मुझे तो नहीं लग सकता कि एक हाउस वाइफ और भी रख सकती है। अगर रखती हैं तो बहुत अच्छी बात है। और ये देखें, ये बिग इयरिंग्स का है, क्या है इसके अंदर मैं भी देखूं। मतलब सबके मैंने बॉक्सेस बनाए हुए हैं। और ये बैंगल्स का बॉक्स है मेरा, और यहाँ पर भी बैंगल्स रखे हुए हैं और वॉचेस। ये इसके अंदर जो है मेरी अंगूठियाँ रखी हुई हैं इन दोनों के अंदर। तो ज़ाहिर है जब रूम में स्पेस जब कम होता है ना तो हमें ऐसे ही रखनी होती हैं चीज़ें। और यहाँ पर मेरी एक्स्ट्रा वाली चीज़ें हैं जैसे हैंगर्स वगैरह, जो एक्स्ट्रा हैंगर्स हैं बच्चों के मार्कर, कलर्स, ये एजल को उड़ाने का कभी का मतलब सर्दी हो रही हो, कहीं जाना हो हमें तो छोटा सा कंबल है ये उसका। और ये मैंने दराज से ऑर्डर करा था, ये वो है, मैं निकाल के ही दिखा दूँ। और ये बच्चों का वो है जो कलर्स वगैरह करने के लिए स्कूल में लेके जाते हैं बच्चों के जब पेपर्स होते हैं, क्या बोलते हैं मुझे नाम नहीं याद आ रहा, आप लोग खुद ही समझ जाइएगा। ये देखें, ये भी सारी तरीके से रखी हुई है। ऊपर इस डब्बे की वजह से सिर्फ आ, ये जो है सारा कबाड़ा लग रहा था। ये देखें, ये भी कंबल है, ये भी कंबल है। और ये आ, वो गन है, वो जो वाली गन नहीं होती, गम स्टिक जो होती है वो है। ये भी कंबल है, छोटी सी टॉवल है एजल के बचपन की। और ये वो हैं, क्या बोलते हैं इसको, मैं भूल गई यार, जो हैंड में पहनकर जो कुछ भी किसी में मसाले लगाना हो, कुछ भी करना हो, वो जो होता है ना, ये वो है। और यहाँ पर ये एजल की छोटी सी नई वाली बनियान है, मैंने संभाल के अंदर इसलिए रख देती हूँ, जो ऊपर होती है ना फिर ख़राब हो रही होती हैं। और ये जो है लास्ट ईयर जो है रमज़ान में ये कार्ड्स लेकर आए थे बच्चों को देने के लिए, तो इतने ज़्यादा आ गए थे तो मैंने कहा नेक्स्ट ईयर के लिए मैं संभाल के रख दूँ। तो खैर ये सारी चीज़ें थी। और उसके बाद अगर मैं आप लोग को दिखाने चलूँ ना, और ये जो है ये फ़रहान की अलमारी है, इस पर मैंने सारी शर्टें फ़रहान की प्रेस करके हैंगर होके टंगी हुई हैं, सारी मैंने हैंगर करके रखी हुई हैं। ये जो सारी नीचे का है, ये इधर सारी कुर्ता शलवार प्रेस हुआ हुआ रखा हुआ है, ये सारे इनके नए कपड़े रखे हुए हैं। और नीचे जो है इनकी रेगुलर यूजेस की जीन्स हैं, इनकी बनियान है, इनके ट्राउज़र, ये सारी चीज़ें रखी हुई हैं। तो आप लोग मुझे बताएं कहाँ से कबाड़ है, मुझे भी पता चले भाई। जिस हिसाब से रूम है उस हिसाब से ही मैंने चीज़ें रखी हुई हैं। और इनकी एक पोर्शन की अलमारी में भी मैंने अपनी चीज़ें टांग दी। <laughs> ये आने जाने के बच्चों के साथ का बैग है, ये बैग मुझे निकालने हैं दोनों, और मुझे इनसे मतलब निकालने थे, मुझे देने थे, बट मैं मुझे याद नहीं रहता। ये वाला बैग मैं अभी ले नया लेकर आई थी, छोटा वाला, तो ये है। और मैं अपनी अलमारी दिखाऊं तो और यहाँ पर मैं अपनी अलमारी दिखाऊँ तो सब तय हुए हुए रखे हुए हैं, सारे प्रेस हुए हुए रखे हुए हैं, ये देखें, ठीक है। ये जो एक बैग है इसके अंदर मतलब मैं अगर कोई सूट रिटायर भी कर देती हूँ ना, उसका दुपट्टा मैं रिटायर करती नहीं हूँ, तो वो दुपट्टे जमा होते होते आज इतने ढेर दुपट्टे हो गए। अगर आपने उस लास्ट वाली अलमारी में एक जो बैग देखा था ना स्किन कलर का, उसके अंदर भी मेरे सारे दुपट्टे ही भरे हुए हैं, मैं अपने दुपट्टे निकालती नहीं हूँ, सही है। और ये कुछ नए सूट्स हैं जो कि मैंने सिलवाने, तो ये भी मैंने इधर ही रखे हुए, ठीक है। ये मेरी हो गई कंप्लीट चीज़। अब आएगा ऊपर का पोर्शन, जिसके बारे में भी मैं आप लोगों को ज़रूर बताऊँगी। इधर जो है मेरी अलमारी में, इधर मेरी शादी ब्याह के कपड़े हैं, तो ये मैं खोल नहीं हटा नहीं सकती, खोल नहीं सकती इस वजह से क्योंकि ये हटानी पड़ेगी, इसलिए मैं उसको यूँ ही छोड़ती हूँ। तो उसके बाद आती है ये पोर्शन जिसके लिए सब इतना दिमाग ख़राब करते हैं, ऊपर का तो समेट लें, ऊपर का तो समेट लें। तो देखिए मेरे बच्चे ना माशाल्लाह से काफ़ी ज़्यादा फैलावा करते हैं, ठीक है, उन बच्चों की चीज़ें भी बहुत ज़्यादा हैं जी। तो मेरे बच्चे ना फैलावा बहुत ज़्यादा करते हैं, जिसकी वजह से मेरे बच्चों की चीज़ें भी ना बहुत ज़्यादा होती हैं। और अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का लाख लाख शुक्र, अल्लाह ताला ने इतना दिया है, अल्लाह ताला नज़र बद से बचाए कि माशाल्लाह से बच्चे जो भी मांगते हैं ना ये पूरा करते हैं। यही क्या, इस घर में जितने भी हैं सब, वो सब हर बात माशाल्लाह से पूरी करते हैं। तो मैं आप लोगों को बताऊँ कि इन लोगों के खिलौने हद तक हैं कि अगर मेरे मेरे कमरे में खिलौने नहीं हो ना तो मैं कमरे को फिर भी समेट लूँ, बट let's see आप लोगों को दिखाती हूँ कहाँ कहाँ खिलौने और क्या क्या हैं। तो यहाँ पे ये जितने भी सॉफ्ट टॉयज़ आपको दिख रहे हैं, जितने भी सॉफ्ट टॉयज़ आपको दिख रहे हैं, ये ओवरऑल जो है अम्मी के घर से आए थे, क्योंकि मेरे कभी सफ़ान का कीका हुआ है, कभी बर्थडे पार्टीज़, कभी कुछ कभी कुछ कभी कुछ। तो ये इतनी ज़्यादा चीज़ें जो सारे सॉफ्ट टॉयज़ रख रहे हैं, तो ये इसी वजह से है। मैं पहले आपको ये बलून हटा के दिखाऊँ, ये आज ही सबूर ने गली से खरीदे और ऊपर फेंका है। एक मिनट जी, तो अब देखिए, वो आपको मेरा हाथ ऊपर नहीं जा रहा, वो आपको मिकी माउस दिख रहा होगा, बड़ा सा भालू, ये डॉल्स, ये छोटी डॉल्स, ये कैक्टस, ये डॉल, मतलब ओवरऑल चीज़ें इतनी ज़्यादा कि मुझे इसके इसके जगह ही नहीं मिली है रखने की। आप होते तो आप लोग कहाँ रखते, ठीक है। और उसके बाद मैं आगे चलूँ तो ये मेरा दराज से ही मैंने मंगवाया था अपनी ये जो वॉल जो मेरी ख़राब हो रही है ना, उसको कवर करने के लिए, बट इतना टाइम नहीं मिल पाता कि मैं इसको कवर कर लूँ और ये लगा दूँ, क्योंकि जो है मैं चाह रही थी कि मेरा रूम बड़ा हो जाता ताकि ये भी मेरी चीज़ वेस्ट नहीं होती, क्योंकि ये लगाने के बाद जब मैं हटाऊँगी तो ये वेस्ट ही हो जाएगा। तो मैं चाह रही थी एक ये इस बात के लिए मान लें कि मैं हमारा रूम बड़ा हो जाए तभी मैं इसको अच्छे से डेकोरेट डेकोरेट करूँ, तो इसलिए अब तक पैक ही रखा हुआ है। अब आप मुझे ये भी बता दीजिए कि ये मुझे कहाँ रखना चाहिए। मैं सोची थी बेड पे सजा दूँ, ज़मीन पे सजा दूँ या हैंगर करके यहाँ पे लटका दूँ, ठीक है। उसके बाद आते हैं इन दोनों बॉक्सेस के पीछे।
तो ये दोनों बॉक्सेस जो हैं इनमें ओवरऑल खिलौने रखे हुए हैं। मैं आपको दिखाऊं करीब से, ये देखें, ये सारे फुल खिलौनों से भरे हुए हैं। ये इतने बड़े हैं कि ये मेरा, ये देखें कितने बड़े डब्बे हैं। मैंने कमरे को कवर करने के लिए ये मंगवाए थे स्टोरेज बॉक्सेस, तो बैग्स, और इनमें भी सारे ही खिलौने भरे हुए हैं। ये सबूर सफ़ान की कार, एक कार इसके अंदर, एक कार इसके अंदर। जाहिर सी बात है दो बेटे हैं तो दोनों की अलग अलग चीज़ें ही आती हैं। ये बच्चों के पेंटिंग कलर्स हैं। और ये जो है नई गाड़ी तो मैंने दी नहीं है कि बस सबूर इसलिए लेकर आया था कि कहीं मम्मा बीच पे चलेंगे तो ये मैं लेकर जाऊँगा, क्योंकि इसके अंदर जो है मैं दिखाती हूँ, इसके अंदर ये सब रखे हुए हैं। और इसको जो है मैं वैसे मैंने दीवार से कवर करके रखा हुआ था, बट फ़रहान का ये था कि जो है, फ़रहान का ये था कि एसी के नीचे तुम रखती हो, जिसकी वजह से एसी की जो ठंडक है इस पर ही पड़ती है, डायरेक्ट नीचे नहीं आती है, तो इनको यहाँ से हटा दो। मैंने कहा मैं कहाँ रखूँ, कहाँ रखूँ, तो फिर इन्होंने इस तरफ साइड में कर दिए ये, इस वजह से ये बीच में पड़े रहते हैं और छोटे खिलौने उधर हैं और बाकी के टॉयज़ उधर हैं। और टॉयज़ दिखाती हूँ मैं आप लोग, आप लोग यहीं पे रहिए, रुके ना। और टॉयज़ ऐसे कम में कम थे कि बच्चे ये भी ख़रीद के ले आते हैं, जिनको मुझे चलते फिरते यूँ करके किक करके आगे चलना पड़ता है। ये देखिए, ठीक है। और फिर इस तरफ आऊँ मैं तो ये हिस्सा तो मैंने आपको दिखाई दिया। यहाँ पे एक चेयर है जो कि सबूर की फरमाइश पे यहीं रखी रहती है, ठीक है। और अगर मैं बाहर चलूँ, एक सेकेंड, ये तो हाँ, ये तो मैंने दिखाया ही नहीं, ये तो मैंने दिखाया ही नहीं। ये यहाँ पे मैं टॉवल्स वगैरह टांगती हूँ और हाँ, तो यहाँ पे मैं टॉवल्स वगैरह टांगती हूँ। यहाँ पे बच्चों के नाइट के मैंने ट्राउज़र टांगे हुए थे, मतलब ये साफ़ थे तो मैंने इसको टांग दिए थे। ये बच्चों के खाने की दिन रात की चीज़ें हैं, जो चीज़ पापड़ वगैरह ये लोग खाते हैं, ये देख सकते हैं आप लोग। ये भी, ये तीनों शॉपर उसी के हैं, थोड़ा थोड़ा करके मैंने लटकाए हुए ताकि एक जगह पे बर्डन ना पड़े। और ये सारी बेल्ट्स वगैरह भी लटकाई हुई हैं, क्योंकि अलमारी के अंदर आपने देखा ही कि इतना स्पेस नहीं है मेरी, ठीक है। उसके बाद हम बाहर चलते हैं तो मैं आपको बाहर का भी दिखाती हूँ, मतलब और टॉयज़ दिखाती हूँ। एक और चीज़ तो मैंने दिखाई नहीं, ये जो अटैची आप देख रहे हैं ना, इतनी बड़ी एक सोफ़े पे रखी हुई अटैची है, जो कि यहाँ क्यों रखी हुई है कि अच्छे खासे किचन की रौनक को ये बेकार कर रही है। तो ये अटैची है मेरे बच्चों के गर्म कपड़ों की, जिसको मैंने इसी के अंदर रखा हुआ है। ये बेड के नीचे मैंने रख देती हूँ, सर्दियाँ पड़ती हैं मैं इसी पूरी अटैची को बाहर निकाल लेती हूँ, अलमारी में जगह नहीं होती, जिसकी वजह से जो है इसको मैं यहीं रखती हूँ। इसी में से मैंने गर्म कपड़े निकाले, इसी में इस्त्री होकर, ये देख रहे हैं आप लोग, ये सारे प्रेस हुए हुए सब के सब यूँ के यूँ ही रखे हुए हैं, ताकि मैं बच्चों को सर्दियाँ ख़त्म हो मैं इसी को ही फोल्ड करूँ, पैक करूँ, डायरेक्ट बेड के नीचे पहुँचा दूँ, कोई टेंशन ही ना हो। और एक मज़े की बात आप लोगों को बताऊँ तो ये जो आप ये गद्दा देख रहे हैं ना, ये जो ये ये सबूर का है, ये भी सबूर को उसकी नानमी ने ला के दिया था। तो ये भी जो है कमरे में ही रखा हुआ था, ये भी शाम में ही बाहर आया है उस कमरे में जिसमें आप ये जगह देख सकते हैं, ये है, ठीक है, ये भी उधर ही रखा था। और टॉयज़ दिखाती हूँ मैं आपको, सही है।
किचन के कबर्ड्स में मैंने बच्चों के भी टॉयज़ इसमें भी रखे हुए। ये जो पूरी आप टोकरी देख रहे हैं ना, जिसे वो कहा जाता है लॉन्ड्री बास्केट कहा जाता है, इसके अंदर पूरे में ये देख रहे हैं, देखा ये पूरे में बच्चों के खिलौने रखे हैं, पूरे में बच्चों के खिलौने हैं। मेरे कमरों में चादरें रखने की भी जगह नहीं है, तो मैं किचन के कबर्ड्स के अंदर चादरें रखती हूँ। ये देखें सारी तय होकर रखी हुई हैं, ठीक है, इसे नहीं रखी हुई। और उसके बाद जो है ये, और सबा के भी कमरे में स्पेस नहीं है तो सबा की चादरें इसमें रखी हुई, गिर गई, इतनी जगह नहीं है। और ये जो कुर्सियाँ थी ना, ये जो कुर्सियाँ आप लोग देख रहे हैं, ये भी बच्चों के ही खिलौने थे। ये मेरे कमरे में वहाँ पे रखी हुई थी। जो मेरे डेली जो Subscribers हैं वो सब अच्छे से जानते होंगे। ये पूरी टेबल अंदर बनी हुई रखी हुई थी, बट जो है जगह नहीं हो रही थी तो मैंने इसको यहाँ पे ला के चेयर्स रख दी। अब जिसकी वजह से अब रखी हुई हैं, अब बच्चे खेल भी नहीं सकते, ठीक है। और यहाँ पे मेरे सारे बर्तन रखे हुए हैं और यहाँ पर जो है मेरे सारे बर्तन रखे हुए हैं। डिवाइडर को खाली करके इधर रखा था, तभी उसमें मैंने अपने बच्चों के कपड़े रखे, ठीक है। तो अब आप लोगों ने मेरा रूम अच्छे से देख लिया होगा। अब कोई ये कमेंट नहीं कि आप अपने रूम को साफ़ कर लिया करें, क्योंकि मेरा रूम फ़र्क चमकता हुआ साफ़ है, बस फैला हुआ है सिर्फ इस वजह से क्योंकि जगह नहीं है। अभी मुझे इन सबको समेटना है। और अगर आप कुछ लोग ये भी कहें ना कि व्लॉग को बंद करके आप रूम समेट लें, आप व्लॉग, तो ज़ाहिर है अगर कुछ लोग बैड कमेंट्स करते हैं तो मेरे बहुत से मतलब 90% जो लोग हैं वो बहुत इतने अच्छे हैं, इतने अच्छे हैं, और उनका मैं नाम आज ज़रूर लूँगी क्योंकि बहुत से लोगों ने मुझे कई दफ़ा बोला हुआ है कि आप हमारा नाम नहीं लेती, तो मुझे ना याद ही नहीं रहता। तो मैंने ना स्क्रीनशॉट्स लिए हैं ताकि उनका नाम ले लूँ। जो मेरे डेली जो है वॉचर हैं, मतलब जो मुझे डेली देखते हैं और चाहते हैं कि मैं व्लॉग्स बनाऊँ, तो ये सब कंडीशन है। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं इसी में खुश हूँ। आप लोग अगर बैड कमेंट्स कर रहे हैं या फिर ये कह रहे हैं रूम को साफ़ कर लें, समेट लें, तो आप ये देख सकते हैं, आप इस लाइट से पता कर सकते हैं। ये देखें पूरा साफ़ सुथरा मेरा रूम है। ये कालीन मैंने बिछाए हुए, कालीन के ऊपर चादर भी इस वजह से बिछाई हुई क्योंकि अभी अगर मैं आधे घंटे पहले व्लॉग स्टार्ट करती ना तो आप देखते हैं यहाँ पे पूरी पेंटिंग्स फैली हुई थी। बच्चों ने यहाँ पे प्लेट्स वगैरह, मैं आपको बल्कि दिखाई दूँ, ये देखिए जी। तो ये देखिए बच्चे पेंटिंग कर रहे थे कमरे में बैठ कर। ये देखिए प्लेट पर इन्होंने पूरी पेंटिंग कर दी है, ये देखें।
ये देख रहे हैं आप, तो ये सब मसला है, ये सब मसला है जिसकी वजह से रूम साफ़ होके भी साफ़ नहीं लगता। खैर आप लोग अब अच्छे से मेरा रूम टूर हो गया होगा। मुझे नहीं पता था मैं कभी ज़िंदगी में इस तरह से रूम टूर करूँगी। अक्सर लोग बड़े अच्छे से रूम टूर करवाते हैं कि ये है, ये देखें, ये मैं यहाँ ये रखती हूँ, ये वहाँ रखती हूँ। तो मैंने इस तरीके से रूम टूर करवाया, मैंने नहीं सोचा था, आप लोगों ने भी नहीं सोचा होगा। खैर मैं इसी में खुश हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। वैसे मेरी जेठानियाँ वगैरह भी सबके रूम सबके ही बड़े बड़े हैं एक्सेप्ट मेरे और सबा के। तो इंशाअल्लाह ताला हमारा भी हो जाएगा घर, अल्लाह ताला ने इतना प्यारा दिया है, काम माशाल्लाह से हस्बैंड का इतना अच्छा है, सबका फैमिली में सब बहुत अच्छे हैं, तो ये सब भी अच्छे से हो जाएगा। मतलब टाइम लग जाएगा या नहीं लगेगा, चाहे ये चाहे ना कल ही करवाना स्टार्ट कर दें, बस मसला ये है इनको टाइम नहीं मिलता। तो मैंने इनसे ये भी कहा कि ये मतलब मैं कर देख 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 के बनवा लूँगी, आपको टाइम नहीं मिलता तो तो कह रहे हैं नहीं मैं खुद बनवा लूँगा। खैर आप लोगों ने अब ये सारी चीज़ें देख ली, तो आप लोगों को ये मेरा छोटा सा कबाड़ा सा रूम कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएगा। और मैं नाम ले लूँ स्क्रीन शॉट्स शॉर्ट्स में जाके नाम सर्च करती हूँ, याद करके फिर ना आगे का व्लॉग फिर एंड करती हूँ। Irtika Khan, thank you, thank you so much कि आप लोग इतना प्यार देते हैं। जिनके बेटे का नाम अजलान है, मेरी तरफ से उसको बहुत ज़्यादा प्यार दीजिएगा। और सेकंड ये कि जो है ना इनका कमेंट मुझे बहुत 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 पसंद आया। जानते हैं क्यों? क्योंकि इन्होंने, मैंने इनको, मैंने रीज़न बताया कि ना मैं भूल जाती हूँ, मुझे ना याद नहीं रहता, मैं इसी वजह से जो है ना अगर मैं भूल जाऊँ तो इसके लिए सॉरी। तो उन्होंने पता मुझे क्या कमेंट किया, इन्होंने मुझे बोला कि अगर आप भूल जाएंगी तो मैं रोज़ कमेंट कर करके आपको याद दिला दूंगी, आपको भूलने नहीं दूंगी। तो मैंने बोला डेट्स अ स्प्रेड, मुझे ऐसे ही लोग अच्छे लगते हैं क्योंकि मैं भी एक चीज़ के पीछे पड़ जाऊँ ना, पीछे पड़ ही जाती हूँ। तो thank you so much Irtika Khan, आपके बेटे का भी कि आप लोग को इतना ज़्यादा प्यार करते हैं। और मैं दूसरा स्क्रीनशॉट देखती हूँ। वसीम खान जिनकी बेटी का नाम मीरब है, thank you so much, आपने कमेंट किया था मुझे <coughs> कि मैं हर बार आपकी वीडियो देखती हूँ बट सब्सक्राइब करना भूल जाती हूँ, आज मैंने सब्सक्राइब कर दिया। तो thank you so much. अपनी बेटी के लिए भी मीरब के को मेरी तरफ से बहुत ज़्यादा प्यार दीजिएगा। फ़ातिमा नूर जिन्होंने मुझे कमेंट किया था, मेरा नाम ज़रूर लिया था। एंड इकरा इकबाल को भी thank you so much. Fatima Noor, Iqbal, Iqra Iqbal और किसी के नाम रह गए हों तो उनके लिए सॉरी। इंशाअल्लाह ताला आप इस वीडियो में कमेंट करेंगे ना तो इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मैं लाजमी जो है आप सबका भी नाम ले लूँगी। और मुझे ऐसे ही प्यार देते रहिए। Thank you so much. Okay, take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।